साल 2023 का दिन हरियाणा के अतिथि अध्यापकों के लिए काफ़ी भारी रहा। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, यही बताऊंगी आपको अपनी इस पूरी खबर में। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल NEWS PLUS को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि हम हरियाणा से जुड़ी हुई और देश के हित के मुद्दे आप तक पहुंचाते रहें। अतिथि अध्यापकों के लिए हरियाणा में साल का आखिरी दिन इसलिए भारी रहा क्योंकि आज जितने भी हरियाणा के गेस्ट टीचर हैं वो शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर से मिलने के लिए उनके आवास पर जा रहे थे, उनसे बातचीत करने जा रहे थे। लेकिन आज उन अध्यापकों के साथ कुछ ऐसा रवैया सरकार के द्वारा किया गया जो कि बिल्कुल निंदनीय है। हुआ क्या, अब वो बताती हूँ आपको। दरअसल आज का दिन गेस्ट टीचर्स ने निश्चय किया था कि आज वो शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर से मिलने के लिए जाएंगे और बातचीत करेंगे, और इसीलिए सभी शिक्षक यमुनानगर की अनाज मंडी जिला सचिवालय के सामने इकट्ठे हुए थे कि तभी भारी संख्या में तैनात पुलिस बल ने टीचरों पर लाठी चार्ज कर दिया। यमुनानगर अनाज मंडी जिला सचिवालय में गेस्ट टीचर्स के ऊपर ये लाठी चार्ज इस कदर किया जा रहा था जैसे देश में से किसी दुश्मन को भगाने के लिए सरहद पर लड़ाई लड़ी जाती है। इस दौरान शिक्षक अपनी जान बचाने के लिए इधर-उधर भागते हुए नजर आ रहे थे। शिक्षकों को दौड़ा दौड़ा कर पुलिस पीटती हुई नजर आ रही थी और इस तरीके से पुलिस ने उस अनाज मंडी को शिक्षकों द्वारा खाली कराया, दौड़ा दौड़ा कर, पीट पीट कर। वहीं जब कुछ शिक्षक पिटने के बाद भी वहां अपनी मांगों पर अड़ते हुए नजर आए तो पुलिस ने उन्हें अपनी हिरासत में ले लिया और उन्हें खूब लाठियों से पीटा। आपको बता दें कि शिक्षक रेगुलर किए जाने की मांग को लेकर लंबे समय से संघर्ष कर रहे हैं और इसी के तहत वो आज शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर से मिलने के लिए जा रहे थे। आज जिस तरीके से गेस्ट टीचर्स के साथ सरकार के द्वारा ये रवैया किया गया है, लाठीचार्ज किया गया है, आप इसको कितना सही मानते हैं और कितना गलत मानते हैं, आप इस पर अपनी क्या राय रखते हैं, ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। खबर को शेयर इतना करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस खबर को देख सकें, जांच सकें, जान सकें कि आज के समय में किस तरीके से देश में न्याय लेने के लिए शिक्षक पिट रहा है।